Dear student, we have to discuss about the early childhood education for sustainable development in the UK and Kenya. हम बात कर रहे हैं कीनिया के अंदर यूके का रोल, ब्रिटिश काउंसिल का रोल और किस तरीके से उन्होंने फाइनेंशियल रिसोर्सेज के अवेलेबिलिटी, प्रॉपर अवेलेबिलिटी ना होने की वजह से उनको रिसोर्सेज को रीयूज़ करने के लिए जो यूके का रोल है, हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है कि कीनिया के अंदर बहुत सारे रिसोर्सेज जो है ना वो अवेलेबल हैं इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट करने के लिए, उसके बाद उनके स्कूलों को सपोर्ट करने के लिए। और जैसे हम इससे पहले गुफ्तगू कर रहे हैं, कर चुके हुए हैं कि गवर्नमेंट ने भी रोल प्ले किया और रीयूज़ ने भी रोल प्ले किया। यानी पहला रोल जो प्ले हुआ वो तो री रीयूज़ का था और उसकी हम आपको एग्जाम्पल भी दे चुके हुए हैं। और एग्जाम्पल में हमने बताया कि किस तरीके से उन्होंने ऑलरेडी जो स्कूल चल रहा है, जो रनिंग स्कूल है, उसके अंदर एक सेपरेट रूम बना के उन्होंने उसको एलोकेट करके फॉर द ईसी उन्होंने अपने रिसोर्सेज के अंदर रहते हुए ईसी को लॉन्च किया और उसके अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को जो है ना उन्होंने शुरू कर दिया। उसके साथ जो मिनिस्टर, गवर्नमेंट का मिनिस्टर है, वो भी अपॉइंट किया गया। Leadership and direction the encouraging the such efforts, कि उसको इस रोल के बारे में भी बताया गया कि एजुकेशन सेक्टर के अंदर हमारा जो फोकस है वो सिर्फ ग्रेड वन से ट्वेल्थ तक का फोकस नहीं होगा, हमने वहाँ तक नहीं लेके जाना, बल्कि हमने ईसी को भी उसके अंदर इंक्लूड कर देना है। अब ईसी की इंक्लूजन से जो रिसोर्सेज के इशू थे उसको भी यूके ने रीयूज़ के ज़रिए उनको गाइडलाइन प्रोवाइड कर दी गई। उसके बाद उन्होंने उनको इस बात के ऊपर भी गाइड किया गया कि किस तरीके से एनर्जी, फूड और रिसाइकलिंग ये यूज़ करने के बाद आप इफ़ेक्टिवली इसी को कैसे रन कर सकते हैं। जैसे मैंने कमरे की मिसाल दी थी कि ऑलरेडी अवेलेबल रिसोर्सेज है और वहाँ पे रूम अवेलेबल है, रूम एलोकेशन की गई और एडजस्टमेंट की गई बाकी क्लासों की। इसी तरीके से ट्रांसपोर्ट ऑलरेडी अवेलेबल है, ट्रांसपोर्ट को एडजस्ट किया गया ईसीई के लिए। किस तरह एडजस्टमेंट की गई, जैसे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि जी सुबह के टाइम जो स्कूल के अंदर बच्चे आते थे उनके टाइमिंग में, एग्जाम्पल आपको मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ कि उनके टाइमिंग में और ईसी के टाइम में डिफरेंस डाल के सेम ट्रांसपोर्ट जो है वो फॉर ईसी यूज़ कर दी गई।
यानी एक छोटा सा एरिया है, वो टाउन है या सिटी है, ए बी सी जो भी है हमारे पास, वहाँ पे ग्रेड वन से ग्रेड टेन तक स्कूल है या ट्वेल्थ तक स्कूल है, उनकी ट्रांसपोर्ट है वो काम कर रही है। फ़र्ज़ करें, अब हम एग्ज़ाम्पल के तौर पे आपको बच्चों को समझाने के लिए आपको बता रहे हैं, आम स्कूल जो है, रेगुलर स्कूल जो है वो आठ बजे लगता है और एक बजे उसकी छुट्टी होती है। तो एक मॉडल बना दिया गया कि ईसी का स्कूल जो है टाइमिंग नौ बजे शुरू कर दी जाए, बारह बजे एंड कर दिया जाए। अब ये देखें, वही ट्रांसपोर्ट जो पूरे स्कूल के लिए यूज़ होती है, उसी ट्रांसपोर्ट को वापस आने के बाद जो ट्रांसपोर्ट खड़ी होनी थी उसको उन्होंने यूज़ कर लिया फॉर ईसी, गए बच्चों को लेके आए। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी है कि आठ आठ बजे फ़र्ज़ करें स्कूल लग रहा है तो बच्चे आ गए हैं, नौ बजे दोबारा ट्रांसपोर्ट ईसी के बच्चों को लेके आई, स्कूल के बच्चों को वापस लेके जाना है, एक बजे ट्रांसपोर्ट ने लेके जाना है। ईसी के बच्चों को बारह बजे छुट्टी कर दी गई और वो उनको छोड़ के आ गए। अब देखिए ये दरमियान में ट्रांसपोर्ट का वो टाइम जिसके अंदर वो फ्री थी कि बच्चे तो आठ बजे स्कूल आ गए, बच्चों ने एक बजे जाना है, तो यूँ समझ लें कि हमारी ट्रांसपोर्ट जो है वो पाँच घंटे तो वहाँ पे अवेलेबल थी। तो उसकी अवेलेबिलिटी को यूटिलाइज करते हुए क्या किया गया कि उसको इस अंदाज में यूज़ किया गया कि इसी के लॉन्च करने में जो फाइनेंशियल बर्डन है वो मिनिमम हो जाए। और इसी अंदाज में फूड के अंदर और जो है ना और कम्युनिटी के अंदर मुख्तलिफ जो सिचुएशंस हैं, जो कॉमन एक्सपीरियंसेस हैं, जो अफ्रीका के एक्सपीरियंसेस हैं, उनको भी सामने ला, ला, लाते हुए, अदर एक्सपीरियंसेस को भी सामने लाते हुए किसी जगह पे पार्टनरशिप प्रोवाइड कर दी गई। इन तमाम चीज़ों को डेवलप करते हुए इसी को डेवलप किया गया। यानी अब मैं उसको थोड़ा सा आपके लिए अंडरस्टैंडिंग के लिए बताऊं तो मैंने आपको एक एग्जांपल दी है ट्रांसपोर्ट की, सेम हमारे पास एग्जांपल आती है फूड की, सेम एग्जाम आती है अदर रिसोर्सेज की, कि हमारे जो अदर रिसोर्सेज थे उन तमाम रिसोर्सेज को भी जो अवेलेबल रिसोर्सेज थे उन्हीं में से ही हमने सिर्फ उसकी मैनेजमेंट को एक बेहतर बनाते हुए उनको कुछ चीज़ों को रीयूज़ किया और कुछ चीज़ों को जो वहाँ पे हमारे पास अवेलेबल थी उनको हमने यूज़ किया। तो इस तरीके से यूज़ और रीयूज़ के ज़रिए हमने इसी को इस्टेब्लिश कर दी।